हेलो नमस्कार स्वागती आपका मेरी यूट्यूब चेनल में आज मैं आपको एक ट्रावेलिंग बेक बनाना सिखाऊंगी जो बनाने में बहुत ही इजी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं बैक बनाना उसके लिए मैंने एक कपड़े स्पंच और ग्रे को ऐसे मोटा मोटा क्ल लिया हुआ है कि दो में पोकेट चाहिए इसमें लगाने के लिए वह मैंने दस दस इंच का लिया हुआ है और तीन हमें जिप चाहिए एक तीस इंच की चाहिए और दो दस दस इंच की चाहिए हमें तीन जिप चाहिए और तीन रनर चाहिए हमें तो चलिए फ्रेंट्स दि तो ह्यासा आप इस्वाइब करें लगा झा तो जैब को इसके ऊपर ओप स्कृआ य्या चाटक सीलाए लगा लेनी है और धूसरी ऑपी जैट इसे लाइब काची जीप लगा लें एस यह मैंने दौणों सैड जिप लगा लिए अभी हमएजिप को एसे खोड़ लेना है पर दोने साइड अमें इस सी अंदर की साइड जो 傷र तरव में ragu का च करें यह ते दोनों सइड हमें प्रैश्चिच कर यहां पे सेंटर करनिशन बना लेना है यहां पे कट कर लेना है दोनों साइड हमें इसी तरह से कट कर लेना है सेंटर करनिशन बना लेना है ऐसमें रननर डाल देना है एक साइव करते हैं मैं डूसरी सते से फिर अछा लगा लेना है इनुख यो साइव से मैंने रनर लगा लिए अब यह अमिश्क को पलटा कर लेना है उल्टा कर लेना है यह मैंने पढ़ता लिया है अभी हमने जो निसान बनाया था सेंटर का उसके उपर में जिप को रखना है जिप को में उसके उपर ही रखना है और हम पिंट से ऐसे अटेज कर लेंगे ताकि वो खिसके ना दोनों साइड हम इसी तरह से कर लेंगे पिंट लगाके दूसरी साइड भी हमें से ही सेंटर में जिप के उपर रखके ऐसे पिंट से अभी आमें दोनों साइड इस साइड और इस साइड दोनों साइड आमें सिलइं लगा लियें यह दोनों साइड मैंने सिलाई लगा लिए इस साइड और इस साइड दोनों साइड मैंने सिलाई लगा लिए अभी हमें चारों कोनों में ऐसे उपर से चार इंच लेना है और ऐसे भी हमें चार इंच लेना है ऐसा बोक्स बना लेना है चारो साइड इसी तरह से बोक्स बना लेना है यह चारो कोनों में मैंने मीशन बना लिया है ऐसे अभी हमें इसको कट कर लेना है चारो कोनों में इसी तरह से कट लेना है करके ऐसे इसको जो सिलेई वाला इसा है और कौनों से इसको एसे पकड़के आप इन से सिक्यर कर लीजियों कौनों कौनों करने के बाज यहां पर हमें चीलेट लगा लेनीं यह यहां से आमें इस तरह से लगा लेनी है चारो कोड़ों में सिसमे military से लगा ले नीए कब मरहां करें प्रुकर्ट 504 दरी लगा लिए को अब कि Hem इसकों सिधा कर लेंगे कि यह सिदा कर लिया है मैंने अभी हमें इसके आगे और पीछे के पॉकेट बनाने अभी हमें इसमें जीप लगाने है तो उपर से हम इसके लिए ती दो इंच रखेंगे और हम यहाँ से कट कर लेंगे और यहाँ पे हम जीप लगा लेंगे जीप को हमें इसके उपर एसे रखेंगे यहाँ पे सिलए लगा लेंगे और दूसरी साइट भी अमें इसी तरह से हमें यह वाला पाढ़ना है और उपर से हमें यहां से लगा लेनेज्ट मे अम इस तरह से ज forensic कर सक्राइब यह यह दोनों pocket में जीप तरह से लगा लेनीें हैं सब्सक्राइब अभी हमें इसमें रणर डालना है हमें चार जिप चाहिए मैं भूल गई थी एक जिप बताना जो यह रणर चाहिए हमें चार रणर चाहिए यह दोनों में मारा रणर भी लग गया है अब हमें बेल्ट भी इसके साथ ही लगाना है तो यह बेग में हम पोकेट लगाएंगे अभी हमें बेक का यहां से सेंटर लेना है तो जहां पर हमने यह सिलाई लगाई थी यह वाला जो हमारा यह सिलाई लगाई थी और दूसरी साइट में सिलाई लगाई थी उसको ऐसे पकड़के हमें दोनों साइट से इसे फोल्ड करना है इस तरह से पकड़के यहां पर हमें निशान लगा लेना है यह हमारा सेंटर का निशान लग दे आ है दोनों सेट में ने सेंटर का निशान लगा लेना है अब हमें पोगेड में सेंटर का निशान लगा ना है जो नो को गित मैं इसे दरसेंडर कमें सानल अले लेंगे कि paganimet को लेना है जो सेंटर का निसान लगाята पर में इंस Näर इसे फोलड करके इसे पोकिट को ही सब्हुल्ड करना है कि इस स्ब्भाद करके अ現在 जो नंतर है निसान लगाै था वहां पर में हमीद है दोनों सेंटर को मिला कि हमें ये पीन से हम स्टप कर देंगे करना है तो नीचे की साइड भी हमें इसी तरह से करना है यह से थोड़ा सा फोल्ड करके हमें की मनदद से यहां पे भी सिक्योर कर लेना है नीचे की साइड भी हमें सिक्योर कर लेना है फोटीफोर के हमें दो बैल्ट लेने यह रेटिमेंट बेल्ट आते हैं वही मैंने लिया हुआ है पोटीफोर का दो बैल्ट लिया हुआ है अभी जो हमने यह पोकेट लगा रहा था यहां पर की साइड और नीचे की साइड दोनों सेड हमें सिलाई कर लेनी है पेले और हमें यहां से से फोल्ड करके यहां से हमें यहां तक हमें बैल्ट लगाना है सिलाई लगानी है दोनों साइड और दूसरी साइड भी हमें इसी तरह से थोड़ा सा फोल्ड करके हमें ऐसे बेल्ट को लगा लेना है तो दोनों साइड हमें इसी तरह से बेल्ट लगा लेने हैं तो देखिए फ्रेंट्स यह हमारा तीन पोकेट वाला बेक बन के तयार है इसमें बहुत सारा सामन आ जाएगा आपका तीन पोकेट है एक आगे एक पीछे और एक में में पोकेट है आप भी ऐसा बेग घर पे बन अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे लाइक सेर और कमेंट करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा सेर करें थैंक यू झाल